दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है Guru engineer AtoZ channel में। आज हम आपको एक ऐसी जानकारी देंगे जिस जानकारी के जानने के बाद आप किसी भी तरह का बोर्ड, एक्सटेंशन बोर्ड या स्विच बोर्ड आराम से बना लेंगे। वायरिंग में क्या विशेषताएं हैं, क्या ध्यान रखना है, वायरिंग को किस तरह करना है, ये सारी विशेष जानकारी आपको वीडियो के अंत तक पूरी समझ आ जाएगी। दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखना, पूरी देखना। वीडियो से अगर आपको कोई विशेष लाभ हो या कोई जानकारी प्राप्त हो अच्छी, तो वीडियो को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। दोस्तों, ये गैंग बॉक्स है जिसके अंदर हमारी दो सॉकेट, दो ऑन ऑफ स्विच, एक इंडिकेटर और एक फ्यूज है। ये आपको सभी खांचे ऑन ऑफ स्विच के दिख रहे हैं, पर इन खांचों में हमें सॉकेट बनाने के लिए इनके साइड ब्लॉक तोड़ने पड़ेंगे, जिससे हमारी दो सॉकेट बन जाएंगी, दो ऑन ऑफ स्विच हो जाएंगे और एक हमारा इंडिकेटर हो जाएगा और एक हमारा फ्यूज हो जाएगा। ये किस तरह बनाना है, कैसे बनाना है, इसे ध्यान से देखें। दोस्तों, हमें दो सॉकेट बनाने के लिए पहले ये फ्रंट वाली दो सॉकेट के ब्लॉक तोड़ने पड़ेंगे, तो दो हमारी ये सॉकेट बन जाएंगी, ये दो ऑन ऑफ हो जाएंगे, एक हमारा इंडिकेटर हो जाएगा और एक फ्यूज हो जाएगा। ये प्रिंटिंग वाली साइड है, फ्रंट साइड है, ये देखें इस पर प्रिंटिंग है ऊपर, तो इसी फ्रंट साइड को हम यूज़ करके उल्टा करके इसके ब्लॉक तोड़ेंगे और हमारी फ्रंट साइड का ये वाला हिस्सा जो ब्लॉक दिख रहे हैं आपको इधर और इधर, लेफ्ट और राइट दोनों साइड के हम तोड़ के इसको सॉकेट के लिए तैयार करेंगे। दोस्तों, ये हमारी दोनों सॉकेट तैयार हो गई हैं, पर इसकी फिनिशिंग के लिए हमें फ़ाइल यूज़ करनी पड़ेगी और इसके ब्लॉक तोड़ने के लिए आप हमेशा प्लास का यूज़ करें। हाथ से तोड़ेंगे तो बहुत मुश्किल होगी, बहुत दिक्कत होगी। अब इसकी फिनिशिंग को प्रॉपर बनाने के लिए, इसकी सॉकेट को तैयार करने के लिए हम रेती फाइल का यूज़ करेंगे।
दोस्तों, फाइल यूज़ करने के बाद ये देखें आपकी ईज़िली इसमें ये लाइट सॉकेट फिट हो रही हैं। ये दो आपकी सॉकेट तैयार हो गई, दो ऑन ऑफ स्विच हो गए, एक हमारा इंडिकेटर, एक हमारा फ्यूज़। अब हम इसको पहले पूरा फिट करते हैं, फिर मैं आपको इसके वायरिंग के बारे में जानकारी देता हूँ। दोस्तों, मैंने दोनों सॉकेट फिट कर लिए हैं, बाकी को ऑन ऑफ और फ्यूज और इंडिकेटर फिट करके मैं आपको वीडियो को आगे लेके जाता हूँ। अगर सारा एक साथ मैं दिखाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। दोस्तों, इसकी दोनों सॉकेट, दोनों ऑन ऑफ स्विच और इंडिकेटर और फ्यूज को मैंने प्रॉपर फिट कर दिया है। दोस्तों, बस आपने एक बात का विशेष याद रखना है, जब भी इसके ऑन ऑफ स्विच आप फिट करते हैं तो प्रिंटिंग हमेशा ऊपर रखना, अगर प्रिंटिंग नीचे होगी तो स्विच ऑन ऑफ उल्टे काम करेंगे और इससे आपको बहुत दिक्कत होगी। फ्यूज में भी लिखा होता है, ये देखो फ्यूज़ के स्पेलिंग आप देख लें, फ्यूज़ प्रॉपर सही प्रिंटिंग में, अगर ये उल्टा लगेगा ही नहीं पहली बात तो, क्योंकि उन्होंने लगाया इस हिसाब से होता है, ये उल्टा लग ही नहीं सकता। तो इसके जो नीचे टर्मिनल हैं, जो खांचे बने हुए हैं, ये फिटिंग के हिसाब से बिल्कुल सीधा ही जाएगा प्रिंटिंग के हिसाब से। ये देखें, इंडिकेटर में भी प्रिंटिंग होती है, प्रिंटिंग ऊपर हो तो स्विच की फिनिशिंग ज़्यादा अच्छी आएगी। ये सारा सामान मैंने एंकर कंपनी का यूज़ किया है, आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं आपको इसकी वायरिंग करके भी बताता हूँ। दो हमारी सॉकेट हैं, इसमें आएगा हमारा न्यूट्रल, इसमें भी हमारा आएगा न्यूट्रल, एक हमारा इंडिकेटर में न्यूट्रल आएगा। जो पीछे से हमारा न्यूट्रल फेस आता है, अर्थ आता है, अर्थ की इस बोर्ड में कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये प्लास्टिक का है, तो इसके अंदर हमें सिर्फ न्यूट्रल और फेस चाहिए। फेस हमारा फ्यूज़ से होता हुआ ऑन ऑफ पे जाएगा, ऊपर दोनों ऑन ऑफ के ऊपर जाएगा, फिर नीचे जैसे ही हम करेंगे इधर एक वायर से हमारा फ्यूज इधर से कनेक्ट हो जाएगा। ये हमारा ऑन ऑफ स्विच, ये दोनों ऑन ऑफ स्विच इस टर्मिनल से ऑन होंगे वायर के थ्रू। जैसे ऑन ऑफ स्विच हम ऑन करेंगे टर्मिनल शॉर्ट होगा, वाया वायर के थ्रू हमारा टर्मिनल ये सॉकेट काम करेगा। तो आपको मैं एक बार अच्छी तरह से वायरिंग करके भी समझाता हूँ, इस तरह से हो सकता है आपको जानकारी अच्छी तरह से समझ ना आए। मैं आपको वायरिंग करके स्टेप बाय स्टेप सब कुछ समझाता हूँ।
दोस्तों, एक चीज़ का आपने और भी विशेष ध्यान रखना है, ये लाइट बोर्ड है। लाइट बोर्ड में आप कभी भी कोई वायर यूज़ करते हैं, पौना एम एम, एक एम एम और डेढ़ एम एम की भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर लाइट बोर्ड में एक एम एम, सवा एम एम मल्टी वायर ही यूज़ होती है। वो आप किसी भी ब्रांड की यूज़ कर लें, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर एक एम एम, सवा एम एम से ज़्यादा मल्टी वायर यूज़ ना करें, क्योंकि ये लाइट बोर्ड है, इसमें इतना लोड नहीं होता। पावर का अगर बोर्ड हो तो उसमें आप डेढ़ से तीन एम एम की मल्टी वायर यूज़ कर सकते हैं। मैं इसमें येलो और ब्लैक कलर की डेढ़ एम एम की वायर यूज़ कर रहा हूँ, मल्टी वायर। आप किसी भी ब्रांड की कोई भी वायर यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे तारों को आप कभी भी छीलते हैं, छीलने के बाद अच्छी तरह से दोनों तार को, जैसे दोनों दो तारों को हमें जॉइंट एक पेज में डालना है, तो उसको अच्छी तरह से ट्विस्ट करके ही प्रॉपर एक जान बना के ही डालें। तार को अगर आप बिल्कुल अच्छी तरह से ट्विस्ट कर देंगे, अगर आपके पास प्लास है तो प्लास की सहायता से भी एक बार इसको अच्छी तरह से कर लें। इससे तार पेच में अच्छी तरह से जाएगी और पेच को भी, जितने भी इसके पेच हैं सभी आपने वायर लगाने के बाद बहुत अच्छी तरह से टाइट करने हैं। अगर एक भी पेच लूज़ रह जाएगा, एक तो वायर भी निकल जाएगी, हो सकता है वो आपका ऑन स्विच काम ना करे, ऑन स्विच काम नहीं करेगा तो सॉकेट भी काम नहीं करेगी। लूज़ होने से स्पार्किंग भी हो सकती है, स्पार्किंग होगी तो आपका ऑन ऑफ या सॉकेट भी ख़राब हो सकती है। दोस्तों, बोर्ड की वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी वायरिंग के बारे में बताता हूँ। अगर ये वायरिंग अगर आपने ध्यान से देख ली और समझ ली और सीख ली, इस बात का मैं दावा करता हूँ आप किसी भी प्रकार का कोई भी बोर्ड रिपेयर कर सकते हैं, कोई भी तरह का एक्सटेंशन कोड बना सकते हैं, पर कुछ सावधानियों के साथ, कुछ बारीकियों के साथ वो हमेशा आपको याद रखनी पड़ेंगी। ये हमारी लाइन है जो पीछे से हमारे आएगी, न्यूट्रल और फेस अर्थ की हमें ज़रूरत नहीं है। मैंने इसके अंदर ब्लैक वायर को न्यूट्रल के लिए यूज़ करा है और येलो वायर को फेस के लिए। फेस 220 वोल्ट एसी और न्यूट्रल हमारी ठंडी वायर जिसमें कोई वोल्टेज नहीं होती। जब 220 वोल्ट न्यूट्रल और अपना हमारी एसी मिलती हैं तभी ये काम करती हैं। जब तक इसमें लोड नहीं डलेगा तब तक ये कुछ भी कार्य नहीं करेंगी, क्योंकि लोड डलते ही ये अपना न्यूट्रल फेस काम करना शुरू कर देंगी। पर इस बात का आपने याद रखना है, वायरिंग करते वक्त आपने बहुत विशेष ध्यान रखना है कि जब आप वायरिंग करते हैं तो जहाँ पर न्यूट्रल और फेस के कनेक्शन आते हैं, जैसे इंडिकेटर पे आता है और हमारी सॉकेट पे आता है, कोई भी वायर गलती से छोटी सी भी निकल कर न्यूट्रल से टच ना हो, न्यूट्रल की वायर फेस से टच ना हो, हल्की सी, क्योंकि ये मल्टी वायर होती हैं, कई बार हम ट्विस्ट कर भी देते हैं तो एक आध वायर रह जाती है और वो न्यूट्रल या फेस आपस में कभी गलती से थोड़े स्पार्क होकर शॉर्ट हो जाते हैं, तो उससे फ्यूज भी उठ सकता है। जहाँ पे एमसीबी होगा तो एमसीबी ट्रिप हो सकता है। अब मैं इसकी स्टेप बाय स्टेप आपको वायरिंग के बारे में बताता हूँ।
इसमें दोस्तों हमने दो सॉकेट, दो ऑन ऑफ स्विच और एक इंडिकेटर और एक फ्यूज़ यूज़ किया है। फ्यूज़ हमारा तब तक काम नहीं करेगा जब तक हम इसमें वायर नहीं लगाएंगे। वायर हमने इसमें बहुत पतली सी लगानी है, मोटा मोटा एक एम्पियर से डेढ़ एम्पियर। जो हमारी ये मल्टी वायर हम यूज़ कर रहे हैं इसकी पतली पतली पाँच से छः वायर, वो भी मैं आपको लगा के दिखाऊंगा। पहले मैं आपको वायरिंग के बारे में जानकारी देता हूँ। ये हमारी दो सॉकेट हैं, ये दो स्विच हैं, ये इंडिकेटर है, ये फ्यूज़ है। जो मेन लाइन हमारी आएगी ये पहले हमारे फ्यूज़ के फर्स्ट पॉइंट पे आएगी। फ्यूज़ के अंदर वायर लगने के बाद फ्यूज़ का काम शुरू हो जाएगा, फेस नीचे आएगा। फेस हमारा हमारा एक आ रहा है इंडिकेटर पे। इंडिकेटर पे हमेशा न्यूट्रल और फेस डायरेक्ट आता है, इंडिकेटर डायरेक्ट ही काम करता है। बहुत कम ही ऑन ऑफ स्विच के थ्रू इंडिकेटर यूज़ किए जाते हैं। ये हमारी जो सॉकेट है इसके अंदर हमने देखो ब्लैक वायर, ब्लैक हमेशा वायर हमने हमेशा न्यूट्रल के लिए यूज़ की जाती है। आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं, पर न्यूट्रल फेस जो भी वायर यूज़ करेंगे आपको याद रखना पड़ेगा। सॉकेट पे एक हमारा न्यूट्रल आ गया, इधर से हमने दोनों को वायर को ज्वाइंट कर दिया काट कर। फिर इधर भी हमारा एक न्यूट्रल आ गया, एक हमारा न्यूट्रल इंडिकेटर पे आ गया, और ये हमारे पीछे से न्यूट्रल लाइन की लाइन जो आ रही है टू ट्वेंटी वोल्ट एसी, एक येलो वाली फेस की है दो सौ बीस वोल्ट और येलो वाली ब्लैक वाली हमारी है न्यूट्रल जीरो वोल्ट। ये टू ट्वेंटी वोल्ट एसी है जो पीछे से हमें लाइन आएगी मेन वायर। एक हमारी इंडिकेटर पे आ गई। सॉकेट पे हमेशा एक एक पॉइंट पे टर्मिनल पे डायरेक्ट आती है, एक दो तीन, और ये न्यूट्रल का काम हो गया हमारा ख़त्म। ऑन ऑफ स्विच के ऊपर हमेशा फेस डायरेक्ट आता है। एक हमारे को फेस फ्यूज के फ्यूज पे से फेस आएगा, नीचे वाले टर्मिनल से सीधा हमारे ऑन ऑफ स्विच के ऊपर आ जाएगा। जितने भी ऑन ऑफ स्विच होंगे सबके टॉप पे ही हमेशा फेस आता है। इसके ऊपर फेस आएगा, इसके ऊपर फेस आएगा। एक फेस हमें इंडिकेटर को ऑन करने के लिए चाहिए, एक फेस हमारा यहाँ आएगा, एक फेस हमारा ऑन ऑफ स्विच के ऊपर इधर आएगा, एक हमारा इधर आएगा। अब ऊपर आने के बाद ये ऑन ऑफ स्विच किस तरह काम करेंगे, ये वायरिंग देखिए आप। ये हमारा फ्यूज फेस आ रहा है मेन, फ्यूज लगने के बाद हमारा ये फेस आ गया, एक हमारा इंडिकेटर पे चला गया और ये ऑन ऑफ स्विच के टॉप पे आ गया। एक वायर ऑन ऑफ से हमने जो नीचे वाला टर्मिनल है वायर लगा के सॉकेट के टर्मिनल पे वाया वायर के थ्रू हमने फेस पहुंचा दिया। जैसे ही ऑन ऑफ स्विच हम ऑन करेंगे टर्मिनल नीचे का शॉर्ट होगा, वायर के थ्रू सॉकेट पे करंट आ जाएगा और हमारी सॉकेट वर्क करने करने लगेगी, क्योंकि न्यूट्रल हमेशा सॉकेट पे डायरेक्ट होती है। स्विच ऑन ऑफ ऑफ करेंगे, फेस कट ऑफ हो जाएगा, करंट सॉकेट पे आना बंद हो जाएगा और हमारी सॉकेट काम करना बंद कर देगी। ये सभी सॉकेट और स्विच पे सब जगह पे एक ही प्रोसीजर होता है, चाहे वो पावर की सॉकेट हो चाहे हमारी लाइट की सॉकेट हो। सभी ऑन ऑफ स्विच पे हमेशा ऊपर टॉप पे फेस आता है, नीचे वायर से सॉकेट पे करंट जाता है। इस चीज़ को आपने विशेष याद रखना है। और वायर को जब आपने लगाना है तो थोड़ी सी वायर आप हल्की सी ज़्यादा छील लें, मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से छील के आप ट्विस्ट करके अच्छी तरह लगाएं। इस तरह से डबल भी करके लगा सकते हैं। जैसे ये मैंने वायर छीली, आपने इसको ट्विस्ट करा, इसको आपको वायर को थोड़ा बेंड कर दें, ऐसे बेंड करके ये डबल हो गई। फिर आप स्क्रू में डालेंगे पेच में, फिर पेच टाइट करेंगे तो प्रॉपर अच्छी टाइट होगी। पेच को एंड तक, लास्ट चूड़ी तक टाइट करना है, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना। अगर ज़्यादा टाइट कर देंगे चूड़ी ख़राब हो जाएगी, फिर वो जो भी सॉकेट का या ओनर स्विच का स्क्रू होगा वो काम नहीं करेगा। तो लास्ट एंड तक प्रॉपर टाइट करें, पर ज़्यादा टाइट ना करें, ये भी आपको विशेष ध्यान रखना है। दोस्तों अब देखते हैं वायरिंग के बारे में आपको मैंने जानकारी दे दी। अब इसको एक्सटेंशन कोड को या इसको एक्स्ट्रा बोर्ड को जो भी आप मान लें, इसको ऑन करके देखते हैं कि ये वर्क कर भी रहा है कि नहीं कर रहा, इसका भी हम ध्यान रखते हैं। न्यूट्रल फेस जहाँ भी आ रहा है आपने वहाँ देख लेना कोई वायर शॉर्ट तो नहीं हो रही, और वायर शॉर्ट हो रही होगी तो उसको सही कर लें। अगर वायर ज़्यादा छिल गई है तो उसको पेच के ऊपर ही बेंड कर दें पेचकस से, ताकि आपस में न्यूट्रल फेस से कहीं वायर शॉर्ट ना हो। दोस्तों फ्यूज़ में वायर कैसे लगानी है और फ्यूज़ किस तरह काम करेगा, आप इसको थोड़ा ध्यान से देखें। मैं आपको इसके बारे में बहुत ध्यानपूर्वक बताता हूँ। आपने किसी भी कलर की वायर यूज़ करी हो, पर मल्टी वायर होनी चाहिए। आजकल मल्टी वायर ही आती हैं, पहले वाली वायर नहीं आती। आपने वायर को छील लेना है, क्योंकि फ्यूज़ में लंबी वायर लगेगी, क्योंकि पूरा घुमा के लगाना पड़ेगा, तो आपको अच्छी तरह से छील लेना है पहले वायर को। लंबी वायर चाहिए क्योंकि आपको। ये देखो, अब मल्टी वायर जब छीलेंगे इसमें से ऐसे वायर निकलेंगी, तो आपने इसमें से ज़्यादा वायर यूज़ नहीं करनी है, कम से कम पाँच से छः वायर आपने यूज़ करनी है, बस छः वायर यूज़ कर सकते हैं आप इसमें। ये देखें, मैंने टोटल इसमें छः वायर यूज़ करी हैं। छः वायर यूज़ करने के बाद आपने बड़ी सी वायर लेनी है और इसको पूरी अच्छी तरह से ट्विस्ट कर देना है, पूरा घुमा देना है, ताकि ये पूरी एक वायर बन जाए, फ्यूज की तरह वायर बन जाए। ये देखो, आप घुमाते जाएंगे, इसको ट्विस्ट करते जाएंगे, ये प्रॉपर एक वायर बन जाएगी, सिंगल वायर। ये देखें, ये आप प्रॉपर एक सिंगल वायर बन चुकी है। और आपके पास टिन वायर है, पतली वायर, तो आप टिन वायर भी यूज़ कर सकते हैं फ्यूज़ की जगह। अब मैं आपको इसको लगा के दिखाता हूँ। जो इसमें दो पेच लगे हुए हैं, ये देखें पत्ती के साथ वाले, एक ये और एक ये, इनको थोड़ा थोड़ा आपने लूज़ करना है और इसी के ऊपर से वायर घुमा के अच्छी तरह से यहाँ से लेके यहाँ तक दूसरे पेज में दोनों पेचों पे लगा के टाइट कर देनी है। मैं आपको वो भी दिखाता हूँ।
दोस्तों देखो, मैंने वायर दोनों पेचों से घुमाकर अच्छी तरह टाइट कर दिए। अब जो तुम्हारी एक्स्ट्रा वायर है, जैसे ये एक्स्ट्रा वायर है, आप इसको कटर से काट दें क्योंकि इसका अब काम ख़त्म हो गया। ये आपका फ्यूज़ तैयार हो चुका है। ये देखें, इसमें वायर लग चुकी है। जब आप बोर्ड में काम करेंगे, गलती से कोई भी चीज़ शॉर्ट होगी तब ये फ्यूज़ उड़ जाएगा और आपका वो अप्लायंसेस जो भी होगा, हेयर ड्रायर हो, कुछ भी हो, जो भी आप चीज़ यूज़ कर रहे हो वो सेफ बच जाएगी और आपका नुकसान कम होगा। फ्यूज़ का यही बेनिफिट है कि आपकी कोई भी शॉर्ट सर्किट वाली चीज़ होती है, फ्यूज़ उड़ने की वजह से वो चीज़ बच जाती है, उसकी वायरिंग शॉर्ट नहीं होती। एमसीबी जहाँ होगा एमसीबी ट्रिप हो जाएगा, अगर फ्यूज़ लगा होगा तो फ्यूज़ उड़ जाएगा। यही इसका बेनिफिट है। आगे वीडियो देखें। दोस्तों ये बोर्ड जो हमने बनाया है, अब देखते हैं ये काम कर रहा है नहीं कर रहा। अब इसकी ये दोनों वायर को अगर मैं दूसरे एक्सटेंशन बोर्ड में लगाता हूँ, वायर आप जितनी मर्ज़ी लंबी कर लें, एक्सटेंशन बोर्ड बनाना है तो लंबी वायर कर लें, अगर एक्स्ट्रा बोर्ड लगाना है तो जितनी वायर ज़रूरत है बोर्ड में उतनी ही वायर यूज़ करें। दोस्तों मैंने इसको दूसरे एक्सटेंशन बोर्ड में ये वायर लगा दी है और मैं स्विच ऑन कर रहा हूँ। दोस्तों इंडिकेटर इसका ऑन हो चुका है, हमारा ये बोर्ड काम कर रहा है, आप देख रहे होंगे। ठीक है जी, पीछे से अभी ओपन है, उसका भी मैं आपको जुगाड़ बताता हूँ। ये देखो ऑन स्विच कर रहा हूँ, बोर्ड हमारा काम कर रहा है। बाकी बोर्ड अब, अब फ्यूज़ भी काम कर रहा है नहीं कर रहा है। जैसे ही अगर हम फ्यूज़ निकालेंगे हमारा फेस कट ऑफ हो जाएगा और हमारा इंडिकेटर भी बंद हो जाएगा। ये देखें, जैसे ही हमने फ्यूज़ निकाला हमारा इंडिकेटर वो हो गया, क्योंकि इंडिकेटर को न्यूट्रल तो मिल रही है, फेस फेस नहीं मिलेगा क्योंकि फेस फ्यूज़ के थ्रू जा रहा है। जैसे हम फ्यूज़ वापस लगाएंगे हमारा इंडिकेटर ऑन हो गया। ठीक है जी, हमारे बोर्ड में अब ये हमारी सॉकेट्स काम कर रही हैं नहीं कर रहे, ऑन स्विच काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, इसको जानने के लिए या तो आप कोई हेयर ड्रायर लगा लें या कोई भी चीज़ ऐसी ऑन करके देख लें। फ़िलहाल मैं टेस्टिंग होल्डर से ये चेक कर लेता हूँ कि मेरी सॉकेट्स ये काम कर रही हैं कि नहीं कर रही। ये टेस्टिंग होल्डर है, इसकी मैं वायर लगाता हूँ इसके ऊपर। सबसे पहले दोस्तों मैं पहली सॉकेट यूज़ करता हूँ। पहली सॉकेट में मैंने दोनों वायर लगाई बल्ब होल्डर की और मैंने ऑन ऑफ स्विच करा।
ये ऑन ऑफ स्विच करते ही पहली सॉकेट हमारी वर्क कर रही है। अब मैं दूसरी सॉकेट यूज़ करूँगा। दूसरी सॉकेट में भी हमारा न्यूट्रल फेस काम कर रहा है नहीं कर रहा, ऑन ऑफ काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये भी देखते हैं। दूसरी हमारी सॉकेट भी वर्क कर रही है, फ्यूज भी हमारा काम कर रहा है, इंडिकेटर डायरेक्ट है क्योंकि इंडिकेटर पे न्यूट्रल और फेस डायरेक्ट आ रहा है। वायर जो इसकी है आप जितनी मर्ज़ी लंबी कर लें दोस्तों, जितनी मर्ज़ी लंबी कर लें। जैसे इस एक्सटेंशन बोर्ड में मैंने लगा रखी है वायर पे जगह जगह टेप, आप भी टेप लगा सकते हैं ताकि ये वायर लूज़ होने की वजह से खुलेगी नहीं, पैर हाथों में कहीं अटकेगी नहीं, पैरों में नहीं अटकेगी। आप एक्सटेंशन कोड की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, एक्स्ट्रा बोर्ड भी बना सकते हैं दीवार पे लगा के, जहाँ स्विच सॉकेट कम है इसका एक्स्ट्रा स्विच बोर्ड की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। पीछे आप गत्ता लगा लें, मैं आपको गत्ता भी लगा के दिखा सकता हूँ। बाकी आपको वायर कहीं से भी निकालनी है, इधर से निकालनी है तो इधर से आप कटर से थोड़ा कट डाल दें, और जब भी आप इसको यूज़ करें एक गांठ ज़रूर मारें, वो गांठ भी मार आपको मार के दिखा देता हूँ, नोट ज़रूर। दोस्तों ये गांठ लग गई है, गांठ लगने से ये अब ये अंदर ही रह जाएगी, इससे आपकी वायर टूटेगी नहीं। इसके ऊपर मैंने गत्ता काट रखा है, ये मैं गत्ता आपको लगा के दिखा देता हूँ और टेपिंग करके भी दिखा देता हूँ। इससे अब ये है कि वायरिंग पे किसी का हाथ लग भी जाएगा या कोई इस पर चीज़ टच भी हो जाएगी तो ये शॉर्ट सर्किट भी नहीं आएगा। आप प्लास्टिक की शीट भी लगा सकते हैं, कोई लक्कड़ का बोर्ड हो, सनमाइका का बोर्ड हो, वो भी लगा के अच्छी तरह से टेपिंग कर सकते हैं। दोस्तों इसमें देखो मैंने सेलो टेप का यूज़ किया है। सेलो टेप ट्रांसपेरेंट होने की वजह से कहीं से भी अब पता नहीं लग रहा कि इसमें कोई टेप लगी हुई है। इसमें प्रॉपर गत्ता फिट हो चुका है। आप इसको नीचे ज़मीन पे भी रख सकते हैं, टेबल पे भी रख सकते हैं। तो दोस्तों आपको मैंने जो जानकारी थी सारी जानकारी दे दी है। आप किसी भी तरह का बोर्ड बना सकते हैं। वायरिंग का आपने विशेष ध्यान रखना है। न्यूट्रल फेस कहीं पे भी आप यूज़ करते हैं, बस उसकी मल्टी वायर आपस में कहीं शॉर्ट ना हो, इसका विशेष ध्यान रखना है। और भी कोई अगर आपको जानकारी चाहिए, किसी पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं उस पर वीडियो लेके आऊँगा। अगर इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी फ़ायदा हुआ हो तो दोस्तों सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कर देना। जल्दी मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो के साथ।